दोस्तों, लखनऊ सुपर जायंट्स और पंजाब किंग्स के बीच खेले गए सुपरहिट मुकाबले की समाप्ति के बाद IPL 2024 के Points table में बहुत ही बड़ा बदलाव हो चुका है। लखनऊ और पंजाब के बीच का ये ब्लॉकबस्टर मुकाबला जैसे ही खत्म हुआ, IPL 2024 के Points table में बहुत बड़ा उलटफेर हो गया। मुंबई, दिल्ली और गुजरात को लग गया है बड़ा झटका। IPL 2024 का नया Points table जारी हो चुका है। इस Points table में कौन सी टीम किस स्थान पर मौजूद है जानेंगे आज की इस video में। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस video में हम आपको बताने वाले हैं कि IPL 2024 के नए Points table में क्या बड़ा उलटफेर हुआ है, कौन सी टीम कितने नंबर पर है। IPL 2024 का बिल्कुल नया Points table आप सभी को बताएंगे, इसीलिए आप सभी इस video को अंत तक पूरा देखिएगा। यह video आपके लिए बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग और इंफॉर्मेटिव होने वाली है। लेकिन दोस्तों, उससे पहले अगर आप भी केएल राहुल के बहुत बड़े फैन हैं तो हमारी इस video को दिल से एक लाइक जरूर कीजिएगा, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करके हमें अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं। दोस्तों, लखनऊ और पंजाब के बीच रोमांचक मुकाबले में कप्तान केएल राहुल ने टॉस जीता और पहले बल्लेबाजी करने का निर्णय लिया। इसी के साथ ही पंजाब को पहले गेंदबाजी करने का आमंत्रण दिया। लखनऊ की टीम ने शानदार बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित 20 ओवरों में 200 रन का विशाल स्कोर खड़ा कर दिया। लखनऊ की तरफ से सबसे ज्यादा क्विंटन डीकॉक ने चौवन रन की ताबड़तोड़ पारी खेली थी, तो वहीं पर निकोलस पूरन ने 42 रन और कुणाल पांड्या ने नाबाद तिरालीस रन की बेहतरीन पारी का योगदान दिया था। पहाड़ जैसे लक्ष्य का पीछा करने उतरी पंजाब किंग्स की टीम ने भी जवाब में बहुत ही खतरनाक बल्लेबाजी की। दोनों ही टीमों के बीच अटल बिहारी वाजपेयी स्टेडियम में बहुत ही करारी टक्कर देखने को मिली। लखनऊ और पंजाब के बीच रोमांचक मुकाबले की समाप्ति के बाद IPL 2024 के Points table में भूचाल सा आ गया है। Points table में बहुत ही बड़ा बदलाव हो चुका है। तो आइए दोस्तों, अब आपको IPL 2024 के नए Points table के बारे में बताते हैं। दोस्तों, Points table में सबसे नीचे यानी कि दसवें स्थान पर हार्दिक पांड्या की टीम मुंबई इंडियंस मौजूद है। आपको बता दें, पांच बार की चैंपियन मुंबई का अभी तक Points table में इस सीजन खाता भी नहीं खुला है। हार्दिक पांड्या की अगुवाई में मुंबई की टीम बैक टू बैक दो मुकाबले हार गई। हालांकि मुंबई ने अभी तक दोनों ही मुकाबले अपने घर से बाहर खेले थे। अपने तीसरे मुकाबले में मुंबई की टीम वापसी करना चाहेगी और Points table में अपना खाता खोलेगी। एमआई पलटन दो में से दो मुकाबले हारने के बाद जीरो अंकों के साथ Points table में सबसे नीचे दसवें नंबर पर मौजूद है। आपको बता दें, इस समय मुंबई इंडियंस का net run rate minus zero नौ दो है। दोस्तों, इसके बाद Points table में नौवें नंबर पर ऋषभ पंत की टीम दिल्ली कैपिटल मौजूद है। ऋषभ पंत की कप्तानी में दिल्ली कैपिटल का प्रदर्शन अभी तक इस सीजन में बहुत ही खराब है।
दिल्ली कैपिटल की टीम ने अभी तक टोटल दो मुकाबले में पार्टिसिपेट किया और दोनों ही मुकाबले में उन्हें शर्मनाक तरीके से हार झेलनी पड़ी। पंत अपनी कप्तानी में दिल्ली को बाकी बचे हुए मुकाबले में जीत दिलाएंगे और इसी के साथ ही Points table में अपने नेट रन रेट में भी सुधार करेंगे। आपको बता दें, दिल्ली कैपिटल की टीम दो में से दो मुकाबले हारने के साथ जीरो अंकों के साथ Points table में नौवें पायदान पर है। इस समय दिल्ली कैपिटल का नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव पाँच दो है। वहीं पर दोस्तों इसके बाद Points table में आठवें नंबर पर शुभमन गिल की टीम गुजरात टाइटंस है। गिल की बेहतरीन कप्तानी में गुजरात की टीम ने टोटल दो मुकाबले खेले हैं, एक मुकाबले में उन्हें जीत मिली है तो एक मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा था। शुभमन गिल अपने बाकी बचे हुए मुकाबले में जीत हासिल करके गुजरात को Points table में टॉप तक ले जाएंगे। आपको बता दें, गुजरात की टीम दो अंकों के साथ Points table में आठवें नंबर पर है। इस समय गुजरात टाइटंस का नेट रन माइनस एक चार दो है। जबकि दोस्तों कांस्टेबल में सातवें नंबर पर विराट कोहली की टीम रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु है। आरसीबी की टीम ने अभी तक टोटल तीन मुकाबले में पार्टिसिपेट किया है, लेकिन आरसीबी की टीम को सिर्फ एक मुकाबले में ही जीत मिली है, बाकी के दो मुकाबले में उन्हें हार झेलनी पड़ी। अपने ही होम ग्राउंड में आरसीबी की टीम केकेआर से हार गई थी। आरसीबी की टीम को प्लेऑफ में क्वालिफाई करने के लिए और बेहतरीन तरीके से परफॉर्मेंस करनी होगी। आपको बता दें, आरसीबी की टीम तीन में से एक मुकाबले में जीत और दो मुकाबले में हार की वजह से दो अंकों के साथ Points table में सातवें नंबर पर है। इस समय आरसीबी का नेट रन रेट माइनस जीरो दशमलव सात एक है। जबकि दोस्तों इसके बाद Points table में छठे नंबर पर केएल राहुल की टीम लखनऊ सुपर जायंट्स मौजूद है। लखनऊ की टीम ने इस सीजन के आईपीएल में अभी तक टोटल दो मुकाबले में पार्टिसिपेट किया है, एक मैच में जीत मिली और एक मुकाबले में उन्हें हार का सामना करना पड़ा है। इसलिए लखनऊ की टीम जीरो दो के साथ Points table में छठे नंबर पर है। आने वाले मुकाबले में केएल राहुल अपनी टीम को Points table में और ऊपर ले जाने का प्रयास करेंगे। आपको बता दें, लखनऊ का नेट रन रेट इस समय माइनस जीरो दो चार है। जबकि दोस्तों Points table में पांचवें नंबर पर शिखर धवन की टीम पंजाब किंग्स है। धवन की कप्तानी में पंजाब किंग्स ने इस बार के आईपीएल सीजन में काफी बेहतरीन परफॉर्मेंस दिखाया है। शिखर धवन की अगुवाई में पंजाब किंग्स ने तीन मुकाबले में पार्टिसिपेट किया, जिसमें पंजाब को एक मुकाबले में जीत और दो मुकाबले में हार का सामना करना पड़ा। पंजाब किंग्स की टीम दो अंकों के साथ Points table में पांचवें नंबर पर है और इस समय पंजाब का नेट रन रेट प्लस जीरो दशमलव जीरो दो है। तो वहीं पर दोस्तों Points table में चौथे नंबर पर पैट कमिंस की टीम सनराइजर्स हैदराबाद है। हैदराबाद की टीम इस बार के आईपीएल सीजन में कुछ अलग ही प्रकार से प्रदर्शन कर रही है। मुंबई के खिलाफ अपने पिछले मुकाबले में बहुत सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए। जिस तरह से हैदराबाद की टीम प्रदर्शन कर रही है टॉप फोर में तो उनकी जगह बिल्कुल पक्की मानी जा रही है। आपको बता दें, हैदराबाद की टीम ने दो मुकाबले में पार्टिसिपेट किया है, जिसमें उन्हें एक मुकाबले में जीत मिली थी और एक मुकाबले में हार, इसलिए हैदराबाद की टीम दो अंकों के साथ Points table में चौथे नंबर पर है। हैदराबाद टीम का नेट रन रेट प्लस जीरो छह सात है।
जबकि दोस्तों नंबर तीन पर Points table में संजू सैमसन की टीम राजस्थान रॉयल्स है। राजस्थान की टीम इस बार के आईपीएल में बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन दिखाया है। शुरुआती के दोनों ही मुकाबले में शानदार प्रदर्शन करते हुए राजस्थान ने बेहतरीन जीत हासिल की है। संजू सैमसन की अगुवाई में राजस्थान की टीम ने दो मुकाबले में पार्टिसिपेट किया और दोनों ही मुकाबले में शानदार मिली जीत की वजह से राजस्थान की टीम चार अंकों के साथ Points table में तीसरे पायदान पर है। संजू सैमसन की टीम ऐसे ही प्रदर्शन करती रही तो प्लेऑफ के लिए बहुत जल्दी ही क्वालिफाई कर जाएगी। आपको बता दें राजस्थान रॉयल्स का नेट रन रेट इस समय प्लस जीरो दशमलव आठ शून्य है। तो वहीं पर दोस्तों Points table में दूसरे नंबर पर श्रेयस अय्यर की टीम की क्या है। कोलकाता की टीम ने अभी तक टोटल दो मुकाबले खेले हैं और दोनों मुकाबले में उन्हें बेहतरीन जीत मिली। आरसीबी के खिलाफ चिन्नास्वामी में केकेआर की टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए आरसीबी को हराया था। केकेआर की टीम चार पॉइंट्स के साथ Points table में दूसरे पायदान पर है। इस समय केकेआर का नेट रन रेट प्लस एक दशमलव जीरो चार है। जबकि दोस्तों Points table में पहले नंबर पर एम एस धोनी की टीम चेन्नई सुपर किंग्स है। चेन्नई की टीम ने भी अभी तक दो ही मुकाबले खेले हैं और दोनों मुकाबले में शानदार जीत मिली है। एम एस धोनी के मास्टरमाइंड दिमाग से चेन्नई की टीम काफी बेहतरीन प्रदर्शन कर रही है। उनके नए कप्तान ऋतुराज भी काफी शानदार लय में नजर आ रहे हैं। चेन्नई की टीम चार अंकों के साथ Points table में सबसे टॉप पर है। चेन्नई की टीम का नेट रन रेट प्लस एक दशमलव नौ सात है। तो दोस्तों ये रहा IPL 2024 का बिल्कुल नया Points table. दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके हमें अपना सपोर्ट जरूर दिखाएं।